हेलो गाइस, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे एक एम्पलीफायर के बारे में जो कि दोस्तों बत्तीस सौ वाट्स की एम्पलीफायर है, Ahuja की तरफ से आती है। एंड दोस्तों ये हमारी एम्पलीफायर डुअल चैनल में आती है, पावर एम्पलीफायर है, बहुत ही अच्छी दोस्तों एम्पलीफायर है। और दोस्तों आज मैं आप सभी को बताऊंगा इस एम्पलीफायर की डिटेल्स के बारे में, लोड कैलकुलेशन के बारे में। दोस्तों आपको बताऊंगा कि दोस्तों आप इस एम्पलीफायर पे कितने बेस और कितने टॉप लगा के चला सकते हैं एंड कितने वाट्स के स्पीकर लगा के चला सकते हैं इस एम्पलीफायर पे। एंड दोस्तों आपको साथ ही ये भी बताएंगे कि दोस्तों इस एम्पलीफायर का क्या प्राइस पड़ने वाला है मार्केट में। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिए। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एम्पलीफायर के फ्रंट लुक की। तो दोस्तों फ्रंट लुक में आपको Ahuja का लोगो देखने को मिल जाता है। दोस्तों मैंने जितनी भी Lxa करके आती हैं, lxa 3200 ये हमारी एम्पलीफायर है, तो lxa करके जितनी भी Amplifiers आती हैं मैंने हर एक एम्पलीफायर पे वीडियो बना दिया है। ये दोस्तों हमारी लास्ट एम्पलीफायर बची हुई थी जो कि दोस्तों lxa 3200 है, इस पर भी मैंने आपके लिए वीडियो बना दिया है। तो दोस्तों फ्रंट लुक सेम आता है lxa करके जो भी Amplifiers हमारी आते, चाहे lxa 7600 हो, चाहे lxa 6000 हो, चाहे lxa 4500 हो, जो भी lxa करके आती हैं वो दोस्तों फ्रंट लुक दोस्तों सेम ही होता है। तो दोस्तों इस वीडियो में बात नहीं करेंगे कि फ्रंट लुक की, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले इस एम्पलीफायर के मॉडल नंबर की। तो दोस्तों इस एम्पलीफायर का मॉडल नंबर है lxa 3200, जो कि दोस्तों ये हमारी बत्तीस सौ वाट्स की एम्पलीफायर है। एंड दोस्तों इस एम्पलीफायर की फ्रिक्वेंसी रेंज की बात की जाए, रिस्पॉन्स की बात की जाए, तो दोस्तों आपको इस एम्पलीफायर की फ्रिक्वेंसी बीस हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिल जाती है। बहुत ही अच्छी दोस्तों इस एम्पलीफायर की फ्रिक्वेंसी दी गई है जो कि दोस्तों बहुत ही बेस्ट है। एंड दोस्तों इस एम्पलीफायर की डंपिंग फैक्टर की बात की जाए तो दोस्तों आपको 400 देखने को मिल जाता है इस एम्पलीफायर का डंपिंग फैक्टर, जो कि दोस्तों बेस्ट ऑफ बहुत ही गजब का चलेगा, बहुत ही अच्छी लाउडनेस आवाज़ ये आपको एम्पलीफायर देगा। एंड दोस्तों इस एम्पलीफायर के वेट की बात की जाए, वज़न की बात की जाए, तो दोस्तों आपको 33 किलो का ये एम्पलीफायर मिल जाता है वज़न में, जो कि दोस्तों बेस्ट है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं पहले इस एम्पलीफायर के पावर आउटपुट की। तो दोस्तों स्टीरियो एंड मोनो मोड में ये हमारा एम्पलीफायर टू ओम पे सोलह सौ वाट्स निकाल के देता है पर चैनल। एक चैनल पे सोलह सौ वाट्स टू ओम पे, एंड दोस्तों दूसरे चैनल पे भी सोलह सौ वाट्स निकाल के देता है आउटपुट टू ओम पे। और दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर फोर ओम पे ग्यारह सौ वाट्स निकाल के देता है पर चैनल, ग्यारह ग्यारह सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है फोर ओम में। एंड दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर एट ओम में सात सौ वाट्स निकाल के देता है पर चैनल आउटपुट, जो कि दोस्तों बेस्ट है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि दोस्तों हम टू ओम पे कितने टॉप चला सकते हैं।
तो दोस्तों हम टू ओम पे चार टॉप चला सकते हैं, जो कि दोस्तों चारों टॉपों में हमारे दोस्तों चार चार सौ वाट के स्पीकर होने चाहिए और सौ वाट का एच एफ। एक दोस्तों हमारा टॉप बन जाता है नौ सौ वाट का। तो दोस्तों एक चैनल पे हम दो टॉप चलाएंगे, दो टॉपों का वाटेज बन जाता है अठारह सौ वाटेज। तो हमारा एम्पलीफायर ईजिली चला रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। दोस्तों हमारे स्पीकर का वाटेज दोस्तों ज़्यादा भी रहेगा एम्पलीफायर से, तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती। आप इसमें अठारह सौ वाटेज लोड डाल के चला सकते हैं टू ओम पे, और दोस्तों दूसरे चैनल पे भी आप अठारह सौ वाटेज लोड डाल के चला सकते हैं। दोस्तों टू ओम पे आप चार टॉप चला सकते हैं। और दोस्तों आपको इन टोपों के अंदर पैरेलल ही कनेक्शंस करने हैं, तभी दोस्तों आपका इम्पीडेंस टू ओम बन पाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको पैरेलल ही कनेक्शंस करने हैं टोपों के अंदर। चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं फोर ओम की। तो दोस्तों फोर ओम पे ये हमारा एम्पलीफायर ग्यारह सौ वाट निकाल के देता है। तो दोस्तों हम इसमें दो टॉप चलाएंगे, एक चैनल पे एक और दोस्तों दूसरे चैनल पे एक। तो दोस्तों हम एक टॉप में स्पीकर्स लगाएंगे पाँच पाँच सौ वाट्स के और सौ वाट्स का एच एफ। एक टॉप बन जाता है हमारा ग्यारह सौ वाट्स और दोस्तों हमारा एम्पलीफायर भी ग्यारह सौ वाट्स निकाल के देता है। फोर ओम पे हम पैरेलल में कनेक्शंस करते हैं, तभी दोस्तों हमारा इम्पीडेंस एक टॉप का फोर ओम होता है, तभी दोस्तों हम इस पर चला सकते हैं एक टॉप एक चैनल पे और दोस्तों दूसरे चैनल पे भी पाँच पाँच सौ वाट्स के स्पीकर लगा के सौ वाट्स का एच एफ ग्यारह सौ लोड डाल के चला सकते हैं। पैरेलल ही इसमें भी आपको कनेक्शंस करने हैं सभी टॉपों के अंदर। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एट ओम की। तो दोस्तों एट ओम में ये हमारा एम्पलीफायर सात सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है। तो दोस्तों एक हमारा जो सिंगल स्पीकर होता है वो एट ओम का होता है। तो दोस्तों हम इसमें सिंगल स्पीकर चलाएंगे एक, जो कि दोस्तों सात सौ वाट्स का चलाएंगे एक चैनल पे एट ओम का, और दोस्तों दूसरे चैनल पे भी हम सात सौ वाट्स का स्पीकर लगा के चलाएंगे एट ओम पे। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी तरीके से चलेगा, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं ब्रिज मोड की। तो दोस्तों ब्रिज मोड बहुत ही डेंजर मोड होता है ये हमारे एम्पलीफायर के अंदर। आपको दोस्तों बहुत ही हिसाब से चलाना होता है। जो दोस्तों हमारे डीजे वाले नए भाई हैं वो एम्पलीफायर को ब्रिज मोड में ना चलाएं तो बेटर रहेगा। आप केवल दोस्तों आप मोनो एंड स्टेरियो मोड में ही चलाएं, ब्रिज मोड में ना चलाएं। जो दोस्तों हमारे पुराने वाले डीजे वाले भाई होते हैं वो चला लेते हैं, लेकिन वो उसी हिसाब से स्पीकर उतने ही वाट्स के लगाते हैं। चलिए अब दोस्तों आपको बता भी देते हैं कि आप ब्रिज मोड में कितने वाट्स के स्पीकर लगा के चला सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा एम्पलीफायर ब्रिज मोड में फोर ओम पे दोस्तों बत्तीस वाट निकाल के देता है। दोस्तों आपको पता होना चाहिए दोस्तों हमारा ब्रिज मोड में एक ही चैनल चलता है, वो भी चैनल ए, दोनों चैनल एक हो जाते हैं, तभी दोस्तों हमारा ब्रिज मोड में एम्पलीफायर काम करता है। तो दोस्तों फोर ओम में ये हमारा एम्पलीफायर बत्तीस वाट निकाल के आउटपुट देता है एंड दोस्तों एट ओम में ये ब्रिज मोड में दोस्तों बाईस सौ वाट निकाल के आउटपुट देता है।
तो दोस्तों हम इस एम्पलीफायर पे ब्रिज मोड में फोर ओम पे एक डुअल वाला बेस चला सकते हैं, जो कि दोस्तों उसमें सोलह सोलह सौ वाट्स के स्पीकर्स होने चाहिए। एक बेस बन जाता है हमारा दोस्तों बत्तीस सौ वाट्स का और फोर ओम का बन जाता है इम्पीडेंस। तो दोस्तों फोर ओम पे हमारा एम्पलीफायर बत्तीस सौ वाट्स निकाल के आउटपुट देता है। तो दोस्तों हम इजीली चला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन दोस्तों जहाँ तक हो सके अपने स्पीकर का वाटेज कम ना करें और ज़्यादा ही कर दे, सत्रह सौ या अठारह सौ कर दे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन आपको कम नहीं करना है, नहीं तो आपका स्पीकर उठ जाएगा बहुत ही जल्दी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एट ओम की। तो दोस्तों एट ओम में ये हमारा एम्पलीफायर बाईस सौ वाटेज निकाल के आउटपुट देता है। तो दोस्तों एक स्पीकर हमारा एट ओम का ही होता है। तो दोस्तों हम इसमें बाईस सौ वाटेज का बेस स्पीकर चला सकते हैं, इक्कीस इंचेस का भी चला सकते हैं एंड अठारह इंचेस का भी चला सकते हैं। इंचेस से कोई बात नहीं, लेकिन वाटेज आपको इतना ही रखना है बाईस सौ। ठीक है दोस्तों, बाईस सौ वाटेज से कम नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों आप एट ओम पे भी आप एक सिंगल स्पीकर चला सकते हैं, बेस स्पीकर, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। तो दोस्तों आपको मैंने बताया इस एम्पलीफायर की पूरी जानकारी दी, लोड कैलकुलेशन के बारे में बताया कि दोस्तों आप कितने टॉप एंड कितने बेस लगा के चला सकते हैं। एंड दोस्तों आप इस एम्पलीफायर को कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लाइव डीजे कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा आपको रिस्पॉन्स सुनने को मिलेगा। अगर दोस्तों कोई भी चीज़ छूट गई तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा मोबाइल नंबर मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर। तो दोस्तों आप वहां पे मैसेज कर सकते हैं या दोस्तों आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे दूंगा। तो दोस्तों I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके जाएँ एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, ताकि दोस्तों जब भी वीडियोस अपलोड करूं नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।